सोहन हमेशा क्रिकेट खेलने में मगन रहता है। मेरी बेटी हमेशा पढ़ाई में मगन रहती है। आप लोग हमेशा फिल्म देखने में मगन रहते हैं। गाइज, इस प्रकार के सेंटेंसेस को हम English में कैसे कहेंगे जहाँ पर हम बोलते हैं मगन रहना। मगन रहना इसे हम English में कहते हैं एनग्रोस्ड। चलिए इसको use करने के कंप्लीट structure देख लेते हैं। पहले आपको लिखना पड़ेगा सब्जेक्ट, इसके बाद helping verb according to subject, इसके बाद आपको use कर देनी है एनग्रोस्ड इन, इसके बाद ऑब्जेक्ट, अगर वर्ब आएगा तो वर्ब की आईएनजी फॉर्म। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर हो जाए। सोहन हमेशा क्रिकेट खेलने में मगन रहता है। Sohan is always engrossed in playing cricket. Sohan is always engrossed in playing cricket. मेरी माँ हमेशा सत्संग में मगन रहती है। My mother always engrossed in satsang. My mother always engrossed in satsang. आप लोग हमेशा फिल्म देखने में मगन रहते हैं। You are always engrossed in watching movies. You are always engrossed in watching movies. मेरी बेटी हमेशा पढ़ाई में मगन रहती है। My daughter is always engrossed in studying. My daughter is always engrossed in studying. वो हमेशा पैसे कमाने में मगन रहता है। He is always engrossed in earning money. He is always engrossed in earning money. मेरा बेटा हमेशा टीवी देखने में मगन रहता है। My son is always engrossed in watching TV. My son is always engrossed in watching TV. वो हमेशा अपने में ही मगन रहता है। He is always engrossed in himself. He is always engrossed in himself.